इनको समझते हैं देखिए इसमें भी हम आपको दो एक जांपल देते हैं जैसे सरीर में भोजन का पचना सरीर में भोजन का क्या होना तो पचना भोजन का पचना ये प्रोसेस देखें कि सरीर में जो भोजन पचता है वो कैसे पचता है तो आप क्या करते हो सबसे पहले जब आप भोजन का इतना बड़ा टुक्रा गरहन करते हैं, तो इसमें क्या होता है, कि सबसे पहले ये भोजन आपके मुख गुआ में ही पचना प्रारंब हो जाता है, ठीक है, ये भोजन जैसे ही आप अपने मुख के अंदर लेते हैं, तो यहाँ पाचन किरिया कहां से प्रारंब हो जाती है, तो मुख गुआ से, मुख गुआ में कौन भाग लेता है, तो ये तो सब को पता होगा, कि मुख गुआ में भोजन के पाचन किरिया में दौत क्या करते हैं, तो भाग लेते हैं, ठीक है न, तो यहीं से देखे इस भोजन का तूटनों क्या हो चुका है प्रारम्ध हो चुका है और यही प्रक्रियाद